हेलो सबको भाई, मैं हूं Ashish Shokeen. भाई आप लोगों ने मॉडिफिकेशन देखी होगी स्विफ्ट जैसी गाड़ी के अंदर, या फिर आपने देखी होगी वरना के अंदर। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं हमारे देश की टाटा कंपनी की एक गाड़ी की ऐसी मॉडिफिकेशंस जो आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि Tata Tiago वगैरह लोग लेते हैं तो इसलिए लेते हैं कि भाई अपना point A to point B चले गए, बात खत्म। लेकिन आज आपको मैं मिलवाता हूँ इस गाड़ी से, एक बार आप इसके ऊपर देखो नज़र। तो भाई ये आपकी गाड़ी है Tata Tiago. अभी मॉडल वगैरह आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, लेकिन जब इनके ओनर से मिलेंगे तो वो सारी चीज़ें बताएंगे। तो welcome भाई गौरव, कैसे हो आप?
बढ़िया हूँ भाई, आप बताओ।
तो भाई का एक छोटा सा इंट्रो हो जाए, आप क्या करते हो, इतना शौक कैसे है गाड़ियों का?
भाई मेरा कार एसी का काम है।
हाँ।
यहाँ बहादुरगढ़ में ही।
अच्छा।
मॉडिफिकेशन का शुरू से ही शौक है।
हाँ।
तो मेरे पास इससे पहले एसेंट भी थी, वो भी मैंने अच्छी मॉडिफाई कर रखी थी।
हम्म।
और ये आने के बाद तो फिर और ही मन हो गया कि इसको तो और ज़्यादा अच्छा बनाऊंगा।
अच्छा।
लोगों की स्विफ्ट देखता हूँ, स्विफ्ट देख के मतलब कि यार स्विफ्ट तो हर कोई मॉडिफाइड करता है, लेकिन मेरे को ये टाटा ही लेनी थी और सोचा अब की बार कुछ अलग करते हैं।
और थोड़ा सा ट्रेंड बदलते हैं।
हाँ, ट्रेंड बदलते हैं, टियागो को लेके आते हैं मार्केट में। स्विफ्ट, स्कॉर्पियो, वरना ये तो चल ही रही है।
हाँ, तो अब टियागो का नंबर आ गया है।
टियागो का नंबर आ गया, अब टियागो का बेस बनाना है।
तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ, टियागो ये मॉडल है आपका XM। और XM कैसे है ऐसे आपको देख के नहीं पता लगेगा, लेकिन अगर आप की को देखोगे तो आपकी सेंट्रल लॉकिंग इसके अंदर आती है, लेकिन रिमोट की नहीं मिलती, वो जो फ्लिप की वाली होती है। तो ये आपको मिल जाती है XM और XE के अंदर। तो ये XM variant है, नीचे से जस्ट एक ऊपर वाला। अगर आप ऊपर से बात करते हो तो जो वेरिएंट की लाइनअप होती है वो होती है X E, X M, X T और उसके बाद XZ। तो ये XM है, लेकिन देखने में कोई भी कमी नहीं लगेगी आपको। भाई का कहना था कि उन्होंने भाई अपना जो वेरिएंट मिला लॉन्च होते ही वो ले लिया, लेकिन उन्होंने इस वेरिएंट को बहुत ही अच्छे से आगे मॉडिफाई करके उसको टॉप मॉडल से भी ऊपर अच्छे से बना रखा है। वाइट कलर ये आपका है, आप देख सकते हो। अब बात कर लेते हैं मॉडिफिकेशंस की। यहाँ पे भाई सबसे पहले तो आपको एकदम मिलता जुलता है कि ये टेपिंग होगी, राइट है ना भाई?
आईलेट्स ये टेपिंग से बनी हुई है।
अच्छा, टेपिंग से ही बना रखी है। बाकी मैं देख रहा हूँ यहाँ पे क्रोम आता है जो कि टियागो में हमेशा हर टियागो में आपको मिलेगा, तो इस पे आपने ये डी क्रोम कर रखा है।
हाँ जी, ये स्मोक टेप कर रखी है जो लाइटों के ऊपर होती है ना।
हाँ हाँ, तो जो टाटा का लोगो वगैरह होता है ये कैसे आपने किया, क्योंकि ये लोगो वगैरह तो मेरे ख्याल से पेंटेड है।
फिफ्टी परसेंट स्मोक टेप वो है ये। हाँ जी, पेंट कर रखा है ये।
अच्छा, तो भाई ये मतलब ऐसा नहीं सोचा कि रीसेल वैल्यू इफेक्ट होगी पेंट वगैरह?
ना ना ना, कुछ नहीं है, नया लग जाएगा शोरूम में से।
अच्छा, नया लगा देंगे। और बाकी मैं आगे से देख रहा हूँ इसके अंदर आपको प्रोजेक्टर वगैरह की जगह दे रखी है, लेकिन भाई ने अभी लगा नहीं रखे। और बाकी यहाँ से ऊपर आपको स्मोक, ये भी पूरा स्मोक कर रखा है।
अंदर लेडीज़ है।
एलईडी अंदर आपको एलईडी लाइट्स वगैरह लगा रखी है। अब मैं आपको बताता हूँ टायर्स के बारे में। टायर्स आपको लग रहा होगा कि यार इसके अंदर बड़े बड़े टायर लगे हुए हैं, बाहर की तरफ़ निकले हुए हैं, कुछ ऐसा है, बट नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। टायर आपके स्टॉक है, आपको मैं दिखा देता हूँ साइज़ भी, साइज़ छुपा हुआ है थोड़ा सा क्योंकि टेपिंग लगी हुई है। 175, 65 R fourteen. अब मेरे को एक बात बताओ भाई, ये डिफॉल्टर लिखवाया आपने इसके ऊपर, ये देखो भाई डिफॉल्टर, तो ये डिफॉल्टर मतलब क्या सोच के लिखवाया कि यार डिफॉल्टर लिखवाते चलो, गाड़ी तो शरीफों वाली है।
भाई कई गाड़ियों कई गाड़ियों पे देखा था फिर यही दिमाग में आया डिफॉल्टर ही।
हाँ। और एक और चीज मैंने इसके अंदर नोटिस किया, जो इसके ब्रेक कैलिपर्स हैं डिस्क ब्रेक वाले, वो आप देखो बिल्कुल ब्लू कलर के अंदर शेड में है, Bahamas blue.
बहामास ब्लू।
अच्छा ये वो चप्पल वाला बहामास,
ना चप्पल वाला नहीं ये कलर है।
अच्छा कलर का नाम है ये प्रॉपर।
हाँ कलर का नाम है ये।
और इसके नट्स वगैरह भी उसी के अंदर करा रखे हैं आपने,
हाँ उसी के अंदर करे ताकि वो दिखाई दे चारों। ब्लू कलर में हाँ सेम कलर में दिखाई दे।
चारों नट और वो ब्लू कलर। और जो इसके बेसिकली जो टायर है, रिम्स जो alloys है वो मैं देख रहा हूँ नियो कंपनी के हैं, बहुत बढ़िया है वो। मैंने इसको बहुत साल यूज़ किया भाई नियो के alloy wheels को। लेकिन इसका कॉस्टिंग वगैरह आप बता सकते हो?
भाई ये मेरे को एटीन थाउज़ेंड की पड़ी थी।
अठारह हज़ार में चार, और रिम वगैरह दे के आपके पास ही है।
अठारह हज़ार में चार। नहीं नहीं रिम मेरे पास ही है।
और इसके ऊपर मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा बहुत, ये पीछे से भी आपकी पूरी जो टेल लैम्प्स वगैरह है स्मोक कर रखी है। यार देखो गाड़ी कोई भी हो उसको आप थोड़ा सा भी मॉडिफाई और ट्विस्ट करते हो ना, और स्पेशली वाइट या ब्लैक कलर की गाड़ी को, तो वो एक अलग ही फील दे देती है। और पीछे से आप इसको देखते हो ना, ये आप पीछे से लुक देखते हो तो रियली ऑसम यार, बहुत बढ़िया लग रही है पीछे से। लेकिन भाई मेरे को एक बात बताओ, ये स्पॉइलर का क्या मतलब, मेरे को ये सेंस समझ में नहीं आया, क्योंकि टियागो में स्पॉइलर मैंने देखा है आफ्टर मार्केट मिलता नहीं है,
हाँ। टियागो का स्पेशली मिलता नहीं है ये पोलो का स्पॉइलर है batman spoiler जो पोलो
तो पोलो और इसमें फिट कैसे किया आपने?
नहीं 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 ये एडजस्टमेंट कर रखी है। वैसे ये पोलो की डिग्गी थोड़ी सी इससे छोटी है तो इसलिए फिट बिल्कुल ओके होता है।
हाँ अच्छा, फिटिंग वगैरह में, अच्छा ये थ्री एम टेप लगी हुई है जैसे मैं देख रहा हूँ।
लेकिन इसकी हाँ हाँ थ्री एम टेप और ये ऊपर से नट कसे हुए हैं।
अच्छा तो छेद मार दिया आपने इस गाड़ी के अंदर, अरे वाह भाई।
छेद मार दिए। जो काम करना है वो तो करना
हाँ <laughs> बाकी एक चीज़ बता देता हूँ भाई, ये है आपकी सीएनजी कार, क्योंकि पीछे से लोगो वगैरह हटा रखा है तो पता नहीं लगेगा किसी को कि ये सीएनजी है, लेकिन जैसे ही आप इसको खोलते हो तो आपको दिख जाता है नो बूट स्पेस और अपनी 12 किलो वाला सिलेंडर जिसके अंदर गैस आपकी 8 किलो के आसपास आ जाती है। तो यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ वो छेद वगैरह, भाई यहाँ से तो दिख नहीं रहा यार।
नहीं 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 यहाँ से नहीं है भाई वो ड्रिल से नहीं करवा रखे।
अच्छा अच्छा, जिरकोनियम वाले जो आते हैं काले वाले पेच, तो उसने अपने आप पकड़ बना ली।
वो चाइनीज़ स्क्रू से ही है जो ऊपर से ऊपर होते हैं। हाँ जो ऊपर ऊपर होते हाँ वो करवा रखे। हाँ वो अपने आप वो अब हिलने वाला नहीं है ये।
बिल्कुल हाँ।
कोई भी लट, लटकेगा तो ही।
बाकी मैं देख दिखा देता हूँ आपको।
वैसे नहीं हिलेगा।
नहीं भाई बिल्कुल हवा के हिसाब से तो कुछ नहीं। और ये सच में कुछ एरोडायनेमिक काम करता है, क्योंकि मैं तो जैसे देख रहा हूँ भाई यहाँ से हवा आएगी तो ऐसे टकरा के पूरी ऊपर निकल जाएगी।
हाँ ये मैंने शुरू में लगवाया जब तो सोचा था कि जैसे ज़्यादा ऊँचा हो जाएगा जिससे कि ये हवा रोकेगा।
हाँ। हाँ।
लेकिन जब बाद में फिटमेंट हुई ना उसके बाद मतलब पता लगा कि ये बिल्कुल मतलब batman spoiler.
तो इस स्पॉइलर का नाम क्या है? Batman spoiler इसको कहते हैं। तो देख लो भाई, अपना अपना चॉइस है, बट अच्छी लग रही है, मतलब थोड़ा सा वाइट कलर के ऊपर ब्लैक कलर का स्पॉइलर। और यहाँ पे आप आते हो टॉम एंड जेरी, आप फैन हो टॉम एंड जेरी के?
हाँ बचपन में बहुत देखा है।
अच्छा, तो फिर ये लोगो लगाने का कोई स्पेशल पर्पस यहाँ पे?
सबसे अलग चीज़ है ये।
अच्छा, रोड पे नजर आती है।
हाँ किसी के भी पास नहीं है।
हाँ
बड़े तो बड़े बच्चों की भी पसंद है फिर भी अभी ये।
बिल्कुल, छोटे बच्चों को भी पसंद आता है ये तो बिल्कुल।
हाँ सभी देखते हैं।
और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो चीज़ें हैं भाई, ये आपका क्रोम वाला पार्ट है, लेकिन इसको साफ डेली करना पड़ता है, नहीं तो ये रस्टिंग वगैरह बहुत जल्दी इसके अंदर पकड़ लेगा। और यहाँ पे क्या लिखा है भाई?
I love hater.
I love haters. तो हेटर्स जरा ध्यान देना भाई, भाई की गाड़ी से दूर रहना, नहीं तो वो आपको प्यार में फंसा लेंगे अपने पास। <laughs> तो बाकी अब अंदर चलते हैं, बाहर से आपने देख लिया। और एक और चीज़ मैं देख रहा हूँ, ये जो यहाँ पे रैप है, ये कमेलियन वाला है ना, कमेलियन रैप लगा रखा है यहाँ पे, जो थोड़ा सा आपको तीन चार कलर का टिंट दे देता है, ब्लू, पर्पल और थोड़ा बहुत ग्रीन का भी दे देता है।
हाँ जी।
तो इसको बोनट वगैरह पे भी करवा दो एकदम, बहुत देखी है मैंने ऐसी गाड़ियाँ।
हाँ लेकिन बोनेट वगैरह पे ट्रेंड जा चुका है हाँ वो ऐसा काम हो रहा है कि मतलब अल्टो पे भी है और स्कॉर्पियो पे भी है।
अच्छा अच्छा, सब लगवा रहे हैं आजकल, सब लगवा रहे हैं।
हाँ लेकिन मतलब वो चीज़ करनी ही नहीं जो मतलब जो घिस चुकी जो लोगों ने पुरानी कर चुकी है।
अच्छा, जो चीज़ पुरानी हो चुकी। बाकी जो यहाँ पे आपको इंडिकेटर दिख रहा है, यहाँ से भी आप पहचान सकते हो, XM वेरिएंट है ये। अब चलते हैं अंदर की तरफ। जितनी ही अच्छी और सोफिस्टिकेटेड आपको बाहर से लगेगी, उतनी ही अच्छी आपको अंदर से भी लगने वाली है। थोड़ा सा यूनिक कलर है, जैसे बाहर आपने ब्लैक, ब्लू और ये जो कलर देख लिया, अब अंदर आपको एक अलग कलर से मिलवाते हैं। अब अंदर आते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपके सारे पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं। यहाँ पे आपको ये मैनुअल मिल जाता है because of the XM variant. लेकिन जो इसकी जो कलर कॉम्बिनेशन है ना अंदर, आप ये देखो छोटी छोटी चीज़ें, मतलब ये टेपिंग वगैरह है, लेकिन देखने में है ना थोड़ा सा सुंदर सा लगता है कि यार गाड़ी में कुछ काम हो रखा है। यहाँ पे आप सीट्स को देखोगे तो सीट्स पे आपको ये लेदर के प्रॉपर कवर मिल जाते हैं बकेट फिटिंग के साथ, और इसका कलर का नाम है बॉटल ग्रीन, तो आप समझ जाना कौन सी बॉटल, तो उसका जो ग्रीन आता है तो वो ये वाला है। बाकी अंदर जैसी बैठते हैं वही अपनी टियागो वाली फीलिंग है भाई, मेरे को तो ऐसी कोई शिकायत आती नहीं कभी। सिटिंग पोजीशन हमेशा से ऊपर रहा है टियागो का, अगर आप स्विफ्ट से कंपेयर करते हो तो। बाकी यहाँ पे आपका खाटू श्याम जी का चिन्ह और लाइट्स वगैरह इसमें तो आएंगी नहीं कुछ भी। सॉफ्ट क्लोज के, सॉफ्ट क्लोज नहीं है, सॉरी यार मेरी आदत हो गई बोलते बोलते, सॉफ्ट क्लोज इसमें नहीं है। और बाकी अंदर कोई ऐसी खास मॉडिफिकेशंस मेरे को नज़र नहीं आती, लेकिन जो साफ़ सफाई और जिस हिसाब से भाई ने रख रखी है वो भी काफ़ी अच्छी लगती है। नीचे आपको जी एफ एक्स के मैट्स मिल जाते हैं जिसमें धूल मिट्टी वगैरह आराम से आप अपनी कैप्चर कर सकते हो। रियर स्पीड सीट स्पेस वगैरह आप सबको पता ही है कि गाड़ी का कैसा होता है। अब देखो भाई, सबको पता है कि मैंने अपनी गाड़ी को कैसे रखा है कैसे नहीं रखा, उसके बारे में सब आप जानते हो। तो अब भाई से भी पूछते हैं कि tata Tiago ही क्यों ली आपने?
भाई मजबूती के साथ साथ एवरेज भी है इसके अंदर।
अच्छा बट मेरे को एवरेज थोड़ी सी कम लगी, आपको सही लगी?
हाँ। नहीं ठीक है मतलब अभी ऐसा तो नहीं है कि 700 में 500 चलेगी लेकिन पर ये संतुष्टि है।
हाँ। अच्छा।
हाँ सही है एवरेज ज़्यादा तो नहीं पर हाँ ओके बिल्कुल।
आपको मतलब सेटिस्फाइड हो पूरा?
पेट्रोल में भी अच्छी है और सीएनजी में भी अच्छी है मतलब एक सेटिस्फेक्शन है।
चलो भाई थोड़ी सी अच्छाई हमने बता दी, ये हाई ग्लॉस वगैरह मिल जाता है, ये पहले से ही आता है तो ये अच्छा लगता है इसके अंदर, अभी नजर गई मेरी उस पर। अब मेरे को आप ये बताओ, जैसे आप सेटिस्फाइड हो गाड़ी से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो कुछ तो नेगेटिव लगा होगा गाड़ी में?
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल ओके। सिर्फ एक थोड़ा सा गियर बॉक्स मेरे को लगता है थोड़ा सा कंपन सी है उसके अंदर।
नौची है। अच्छा, जब स्टार्ट करते हैं।
हाँ स्टार्ट करते हैं और थोड़ा सा जब स्लो स्पीड में होती है ना तो थोड़ा सा कंपन करता है लेकिन आरपीएम ऊपर जाते ही फिर नहीं है।
हाँ। और बाकी रैटलिंग नॉइज वगैरह गाड़ी में कुछ?
हल्की फुल्की सर्दियों के टाइम पे जब रबर टाइट वगैरह हो जाती है डोर्स की तो थोड़ा बहुत वैसे गर्मियों में कोई दिक्कत नहीं है मतलब कोई मतलब बड़ा इशू नहीं है।
हम्म। अच्छा, बाकी हर एक टियागो में देखो यार थोड़ा थोड़ा डिफरेंस रहता है।
हाँ।
जैसे मेरी गाड़ी में पैनल गैपिंग है, मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ वो चीज़ आपको मिलती है या नहीं मिलती। यहाँ पे आप देख लो एक बार पैनल गैप कितना है, और अब दूसरी तरफ देखते हैं, इनकी गाड़ी में ऑलमोस्ट ठीक है। तो वही है, थोड़ा इनकंसिस्टेंसी रहती है, लेकिन लुकिंग एट द बजट कि भाई किस बजट पे गाड़ी है, उस हिसाब से तो बहुत बढ़िया प्रोडक्ट देती है Tata Tiago. इंजन वाइज वगैरह आपको मतलब पावरफुल लगता है चलाने में?
हाँ ठीक है। हाँ बिल्कुल पिकअप वगैरह सब कुछ ओके।
चार आदमी बैठ के एकदम दबती नहीं है गाड़ी, बहुत बढ़िया भाई।
चार क्या पाँच बैठ जाए दबेगी नहीं। नहीं नहीं नहीं।
बाकी पीछे की तरफ भी मैंने देखा, ये मेरे को लगा सिर्फ ब्रेक कैलिपर्स इसके पेंटेड है, बट ड्रम्स भी इसके अंदर पेंट करा रखे भाई ने, और मड फ्लैप वगैरह कुछ लगा नहीं रखे पीछे की तरफ, और आगे की तरफ तो है। इसका क्या रीजन है भाई?
भाई वो लगा हुआ था टूट गया था तो फिर दूसरा भी उतार दिया कि वो एक सिंगल लगा रहेगा तो इसीलिए दूसरा भी उतार दिया था।
अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल, बट बिना मड फ्लैप के लुक आ रही है पीछे से, मतलब थोड़े से टायर्स चौड़े चौड़े से लगते हैं, अगर मड फ्लैप होता है तो थोड़े से पतले नजर आते हैं। बाकी तो भाई आप लोगों को पता ही है टियागो कैसी है कैसी नहीं है, और इसके अंदर हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले टाइम में, आप क्या कराने वाले हो इस गाड़ी के अंदर?
इसकी मैं टॉप मॉडल की लाइट्स मंगा रखी है इसके अंदर डीमन आई और होगी अभी।
हाँ, उसमें कलर कौन सा रहने वाला है?
कलर कोई भी चेंज कर सकते हैं उसको आरजीबी होगी वो।
हाँ वो तो हाँ, अच्छा, जो अपना पसंद हो कलर वो आप लगा लोगे।
हाँ। हाँ वो लगा लो। और
इसके अलावा कुछ रैप वगैरह, छत काली?
नहीं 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 रैप वगैरह तो नहीं पर हाँ बाकी इसमें थोड़ा बहुत काम और होएगा।
हम्म।
पीछे की लाइट्स जो है वो भी मेड इन ताइवान लगेगी अभी।
हाँ। अच्छा, ये जो लाइट्स हैं इनको हटवा दोगे?
हाँ ये मेड इन ताइवान लगेगी अभी।
तो ये जैसे आप मॉडिफिकेशन करवाते हैं तो ये जो प्रोडक्ट्स होते हैं जो स्टॉक आते हैं उनको आप अपने पास रखते ताकि तो ताकि कल को गाड़ी बेचोगे तो आप चेंज करके बेचो।
अपने पास। मैं देता नहीं हूँ कभी भी। बेच बेच नहीं वो बेचने वाली बात नहीं है लेकिन जो ओरिजिनल चीज़ है वो अपने पास रहे तो अच्छा है।
अच्छा, तो आप इनको संभाल के रख लेते हो।
हाँ मैं संभाल के रखता हूँ उनको।
तो यही था कुछ एक्सपीरियंस भाई, आप लोगों को I guess Tata Tiago पसंद आई होगी। यार मैं तो चाहता हूँ Tata Tiago लोग अच्छी अच्छी मॉडिफाई कराएं, लेकिन मैंने आप लोगों को पता है टियागो मैं कम चलाता हूँ, तो वो इसलिए थोड़ा सा उसको मॉडिफिकेशन में मैं ध्यान नहीं देता, क्योंकि मेरा मानना ये है कि यार वो घर वाले चलाते हैं तो उसको उस हिसाब से ही रहने देते हैं। बाकी टियागो से आपको रिलेटेड कोई भी इशू हो आप वीडियोस वगैरह पे देख सकते हो, और मॉडिफिकेशन अगर आपको चाहिए कुछ भी भाई से आप Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हो। और भाई की आईडी आप देख लो, किसी भाई को अगर कोई स्पॉइलर चाहिए या फिर कोई भी चीज़ चाहिए वो इस आईडी पे आके पता कर सकता है। अरेंज करवा दोगे आप टियागो से रिलेटेड?
हाँ जी, कोई भी चीज़ चाहिए हो। Tiago से क्या किसी भी गाड़ी से।
अच्छा, आपका वैसे भी कार में ही डील करते हो आप थोड़ा बहुत, तो भाई से कोई भी रिक्वायरमेंट हो या फिर कोई भी आपको चीज़ चाहिए हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। एक और जो बहुत बढ़िया इसके अंदर मॉडिफिकेशन है वो आपको अभी नहीं पता लगेगी, लेकिन मैं आप जस्ट इसके बाद आपको क्लिप्स वगैरह लगा के दिखाऊंगा, आप देख के हैरान हो जाओगे भाई कि टियागो के अंदर भी लोग ऐसे ऐसे काम करवाते हैं। बहुत सुंदर लगता है रात के टाइम पे, लेकिन वो थोड़ा सा मेंटेनेंस वगैरह भी मांगता है, थोड़ा सा संभाल के रखना पड़ता है, बारिश के मौसम में ख़राब भी हो सकती है, तो वो आप अपने उस पर लगवाओ, लेकिन सुंदर बहुत लगती है भाई। नीचे की तरफ से आपको पूरी ऐसे प्रॉपर तरीके से लाइट वगैरह नज़र आने वाली है। और भाई रैटलिंग नॉइज़ वगैरह आप थोड़ी बहुत सुन सकते हो, वो तो हर गाड़ी में आती है टियागो में, तो फिर कोई ऐसी शिकायत वाली बात नहीं है। एक और जो क्वेश्चन रहता है बहुत लोगों के माइंड में, जो alloyswheels होते हैं वो अपग्रेड करने के बाद क्या mileage ड्रॉप हुआ भाई आपका या इंक्रीज हुआ?
नहीं, ना ना ना, कुछ फर्क, कुछ फर्क नहीं है, जैसा था वैसा ही है बिल्कुल।
जैसा था वैसा ही, और गड्ढे वगैरह में सस्पेंशन का
कुछ कुछ नहीं, सस्पेंशन वगैरह में भी कोई इफेक्ट नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई साइड इफेक्ट नहीं।
तो लगवा सकते हो alloy wheel.
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जब बस एक एक रिक्वेस्ट है भाई, ये चाइनीज़ वगैरह मत लगवाना, मतलब थोड़े से ब्रांडेड लगवाओ, थोड़े से कॉस्टली पड़ते हैं लेकिन आपकी सेफ्टी के लिए बढ़िया है, तो आप लगवा सकते हो alloy wheel. Tiago के अंदर कोई भी शिकायत नहीं है सीएनजी वाले के अंदर। और एक जो बात थी सॉफ्टवेयर अपडेट की, मैंने आपको बताया था कि Tata Tiago के जिस जो भी ओनर है आप जाके सॉफ्टवेयर अपडेट करा सकते हो, तो वो भाई ने भी करवाया है। तो भाई आपकी भी आया था अपडेट?
हाँ आया था, मेरे पास शोरूम से फ़ोन आया था।
और उससे पहले क्या प्रॉब्लम होती थी?
उससे पहले झटके मार के ना गाड़ी बंद हो जाया करती।
अच्छा, सेम मेरे साथ था भाई, थोड़ी सी एवरेज कम देती थी और थोड़ा सा झटका मार के बंद होती थी गाड़ी, लेकिन जब से हमने सॉफ्टवेयर अपडेट किया है एकदम मस्त चल रही है भाई, एक एग्जांपल है।
हाँ। उसके बाद कोई दिक्कत नहीं है किसी भी तरह की।
हाँ, तो जिसका जिसके पास फ़ोन नहीं आया है या फिर कोई भी इशू ऐसा है तो आप टाटा से डायरेक्ट कांटेक्ट करके आप बोल सकते हो कि हमारे पास टियागो है, हमारी सॉफ्टवेयर अपडेट आप करवाओ। तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से thank you. जय हिंद, जय श्री राम और जय हमारी देश की कंपनियां टाटा और महिंद्रा।